Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। Friends, आज हम इस video main lower division clerk के बारे में जानेंगे। lower division clerk होता क्या है, इसके बारे में पूरी जानकारी लेंगे। सो lower division clerk को हम शॉर्ट में LDC भी कहते हैं। वैसे तो सभी लोग जानते ही होंगे, LDC एंड यूडीसी दो रैंक रहती हैं जो एक तरह से क्लर्क ही रहते हैं। इनको दो रैंक में डिवाइड किया गया है, lower division and upper division. आज हम इस video main LDC lower division clerk के बारे में जानेंगे। Video स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। Government job vacancies and courses के बारे में जानकारी देती हूँ। अगर आप ऐसी कोई जानकारी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सकेगा। चलिए अब video स्टार्ट करते हैं। So LDC lower division clerk किसी भी डिपार्टमेंट या संस्थान में ऑफिस में एक महत्वपूर्ण पद होता है। LDC की post state and central government के ऑलमोस्ट सभी डिपार्टमेंट में होती है। बैंकों, एजुकेशनल डिपार्टमेंट, सभी में हर जगह समय समय पर वैकेंसीज निकलती हैं LDC के लिए। आगे हम video में जानेंगे LDC का वर्क क्या रहता है और इसके लिए सैलरी क्या रहती है अगर आप ये जॉब लेते हैं। लेकिन उसके पहले हम यहाँ पर जान लेते हैं एलिजिबिलिटी। अगर आप LDC के लिए आवेदन करते हैं या जॉब लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए। सो, अगर आप LDC के लिए आवेदन करते हैं तो आपका कम से कम 12th पास होना ज़रूरी है। किसी भी स्ट्रीम से आपका 12th पास है तो आप LDC की जो वैकेंसीज आती हैं उसमें आप आवेदन कर सकेंगे। टाइपिंग स्पीड आपका होना चाहिए साथ में, 12th pass out है उसके साथ में आपकी टाइपिंग स्पीड भी अच्छी होनी चाहिए। टाइपिंग यहाँ पर ली जाती है हिंदी और इंग्लिश में, जिसमें भी आपकी टाइपिंग आपने सीखी हुई है उससे आप दे सकते हैं। एज लिमिट देखें तो 18 से 27 साल है। ये जनरल कैटेगरीज के लिए है। जो रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट रहते हैं उनको रिलैक्सेशन दिया जाता है। सो अबव ये 30 32 तक पहुंच जाती है। नेक्स्ट अब हम देखेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहता है। सो, अगर आप LDC के लिए आवेदन करते हैं तो आपका जो सिलेक्शन है वो रिटन एग्जाम और टाइपिंग टेस्ट के बेस पर होता है। पहले रिटन एग्जाम होगा आपका, उसके बाद अगर आप ये क्वालिफाई कर लेते हैं, क्लियर कर लेते हैं तो आपका टाइपिंग के लिए आपको बुलाया जाता है। टाइपिंग यहाँ पर हिंदी इंग्लिश के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो इंग्लिश में 35 वर्ड पर मिनट और हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट मांगते हैं। सो ये आपका सिलेक्शन प्रोसीजर है। अब हम देख लेते हैं कि आपका जो रिटन एग्जाम होता है उसमें किस तरह से क्वेश्चन किए जाते हैं। तो रिटन एग्जाम में आपसे general intelligence, general awareness, English, general English जो लैंग्वेज है, इंग्लिश लैंग्वेज से general English and numerical aptitude, ये है, इसमें से आपसे क्वेश्चन किए जाते हैं। 50-50 मार्क्स का रहता है, 200 मार्क्स का ये आपका रहता है। सो, इस तरह से आप अगर इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं after 12th तो आप इन जो सब्जेक्ट्स हैं, जो topic हैं, इनको आप कवर कीजिए। वैकेंसीज इसमें आती रहती हैं, गवर्नमेंट वैकेंसीज आती हैं, संपदा भर्ती भी इसमें होती है। सो, अगर आप इसके लिए करते हैं तो ये topic आप अपने अच्छे से रखिए और जो लेटेस्ट अपडेट हैं वेबसाइट्स हैं वहाँ पर चेक करते रहिएगा वैकेंसीज।
अब हम देख लेते हैं वर्क क्या रहता है। LDC का वर्क होता है सेक्शन डायरी का मेंटेन करना, डाक पंजीकरण, फाइल रजिस्टर या फाइल मूवमेंट करना। वैसे आजकल सभी ऑफिसेज में, डिपार्टमेंट में कंप्यूटर वर्क होने लगा है, कंप्यूटर का यूज होता है, तो अब सारा वर्क कंप्यूटर पर होता है। साथ ही टाइपिंग स्पीड अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि सारा वर्क कंप्यूटर पर होता है, इसलिए टाइपिंग स्पीड अच्छी होना बहुत ज़रूरी है। सो ये काम है lower division clerk का। अब हम देखते हैं सैलरी क्या रहती है। तो सैलरी तो वैसे सभी स्टेट के अकॉर्डिंग अलग अलग रहती है, सभी स्टेट में स्टेट गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग वहाँ पर जो भी दी जाती है उस हिसाब से अलग अलग पे ग्रेड पे रहता है। लेकिन हम यहाँ पर अगर देखें एवरेज तो इक्कीस हज़ार से पच्चीस हज़ार पर मंथ आपकी सैलरी हो सकती है स्टार्टिंग। संविदा भर्ती भी होती है, संविदा भर्ती होने पर आपको थोड़ा सा सैलरी कम मिलती है। संविदा भर्ती भी lower division clerk के लिए निकलती रहती है, सो उसमें भी आप आवेदन कर सकते हैं। So friends, lower division clerk के बारे में ये जो भी जानकारी थी मैंने आपको दी। I hope आपको ये video पसंद आया होगा और lower division clerk के बारे में आपको जानकारी मिल गई होगी, या आप after 12th government job search कर रहे हैं तो उसमें भी आपके लिए ये बेनिफिट होगा ये video, क्योंकि lower division clerk के लिए आप after 12th आवेदन कर सकते हैं। अगर आपको ये video पसंद आया हो तो video को लाइक कर लीजिएगा, channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको government job vacancies and courses के बारे में जानकारी देती हूँ, सो नोटिफिकेशन टाइम से मिल सके। Thank.